Hello everyone, welcome to my channel. आज हम सीखेंगे टैली प्राइम में कंपनी कैसे क्रिएट की जाती है। तो, तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एजुकेशनल मोड प्रेस करने से आपको इस तरह की स्लाइड ओपन हो जाती है।
एंड पे
फिर आप अपनी इसमें कंपनी क्रिएट करना चाहते हैं तो आप अपने कीबोर्ड से यहाँ पे ऑल्ट के साथ के प्रेस कर सकते हैं। उसके साथ आपको कंपनी मेन्यू शो जिसमें आपको आपका पहला आएगा क्रिएट का ऑप्शन। यहाँ पे हम क्रिएट पे एंटर प्रेस करेंगे। क्रिएट पे एंटर प्रेस करते ही हमें ये सारा इंफॉर्मेशन मिलती है कंपनी से रिलेटेड। ये जो लिखा आ रहा है ऊपर, ये ये आपकी कंपनी का पाथ होता है, यानी जिसमें आप अपनी टैली प्राइम का डेटा स्टोर करना चाहते हैं। उसके बाद आ जाता है आपका आपका कंपनी नेम, जिस नाम से आप अपनी कंपनी बनाना चाहते हैं। जैसे हम अपने नाम की कंपनी बना लेते हैं X Y Z company. Mailing नाम में भी आपका यही नेम आता है। इसका मतलब होता है कि अगर आप अपनी बिलिंग को आप अपने बिल नेम में यही नेम मेंशन करना चाहते हैं तो आप यही भी रख सकते हैं, अदरवाइज आप इस नेम को चेंज भी कर सकते हैं। फिर आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन आ जाती है, जैसे एड्रेस वगैरह हो गया आपका, स्टेट आप मेंशन कर सकते हैं, कंट्री मेंशन कर सकते हैं, पिन कोड हो गया, टेलीफोन हो गया। अगर आपको यहाँ पे टेलीफोन, मोबाइल और फैक्स का ऑप्शन नहीं मिलता है किसी स्क्रीन पे, अगर ये ऑप्शन नहीं आते हैं तो आप यहाँ पे प्रेस कर सकते हैं F12। F12 करते ही आपको कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप अपनी प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल्स को येस करते ही आपका ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। फिर आप इसमें अपना telephone number, mobile number, fax number, email ID, ये सब इसमें आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है आपका फाइनेंशियल ईयर। ये ऑप्शन यानी फाइनेंशियल ईयर होता है हमारा एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और थर्टी फर्स्ट मार्च को एंड हो जाता है। तो आप इसमें अपना फाइनेंशियल पीरियड के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट आपका बुक्स बिगनिंग फ्रॉम, यानी आप अपनी बुक्स को कब से मेंटेन करना चाहते हैं, तो इसमें भी यही मेंशन करेंगे हम एक अप्रैल। उसके बाद आपका ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का। इसमें आप अपना पासवर्ड भी लगा सकते हैं, अदरवाइज आप बिना पासवर्ड के भी कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। फिर बाकी सब इंफॉर्मेशन हमें फिल करने की ज़रूरत नहीं है, वो करेंसी कंट्री के अकॉर्डिंग आपकी ये सारी rupees, I N R, formal name, symbol, ये सारी चीज़ें अपने आप आ जाती हैं। इस तरह से आप अपने कीबोर्ड के साथ एंटर प्रेस करके भी कंपनी को एक्सेप्ट करा सकते हैं, या फिर आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ए प्रेस करके एक्सेप्ट करा सकते हैं कंपनी क्रिएशन।
तो इस तरह से आपकी कंपनी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली। इस तरह से आपकी कंपनी बन जाएगी। उसके बाद आपके आ जाते हैं इसमें फीचर्स, अकाउंटिंग के फीचर। पहला आ रहा है इसमें आपका मेंटेन अकाउंट्स। अगर आपका कोई ऐसा बिजनेस है जैसे आपकी सेल परचेज बस सर्विसेज के थ्रू होती है, यानी आप उसमें बस अपनी सेल परचेज मेंटेन करते हैं, तो आप इसमें मेंटेन अकाउंट्स का ऑप्शन भी एक्टिवेट कर सकते हैं। अदरवाइज आपका आ जाता है इसमें मेंटेन इन्वेंट्री, यानी आप स्टॉक वाइज अपनी सेल परचेज मेंटेन करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आप साथ साथ इसे येस कर सकते हैं। इसके बाद आपके सारे जो ये ऑप्शन आ जाते हैं, ये आपकी कंपनी के अकॉर्डिंग या आपकी बिजनेस के अकॉर्डिंग आप इसमें एक्टिवेट कर सकते हैं। उसके बाद आपका कोई भी इंफॉर्मेशन आप बिना येस करे भी इसे सीधा सीधा यहाँ पे एक्सेप्ट करा सकते हैं। अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए तो आप इन इन इंफॉर्मेशन को यहाँ पे नो भी कर सकते हैं। इस तरह से आपको ऑप्शन मिलता है एक्सेप्ट का। आप अपने कीबोर्ड से एंटर करके भी एक्सेप्ट करा सकते हैं या फिर वाई बटन प्रेस करके भी आप अपनी कंपनी को एक्सेप्ट करा सकते हैं। इसके बाद आपकी कंपनी का नेम ऐसे आपको शो हो जाएगा एक्स वाई जेड, जिस नाम से हमने अपनी कंपनी बनाई होगी। उसके बाद आ रहा है इसमें नो वाउचर एंटर्ड, यानी अभी तक इसमें हमने कोई एंट्री नहीं की है, तो इसलिए आपको ये यहाँ पे शो होता है नो वाउचर एंटर। इसके साथ साथ जब आप अपने अकाउंटिंग पीरियड में जितनी जितनी एंट्रीज करते जाएंगे तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको अपनी कंपनी में डेटा मिलता रहेगा। उसके बाद इस तरह से आपकी सारी, आप कितनी भी अपनी कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.